हे गाइस, स्वागत है आप सभी का the Master Saheb पे। दोस्तों, वैकेंसी आई है आपको Darbhanga college of engineering DCE Darbhanga में। और दोस्तों ये जो वैकेंसी आई है ये सिर्फ और सिर्फ guest assistant professor की है, ठीक है, guest assistant professor की है। और दूसरी चीज़ मैं बता दूं कि इसमें सिर्फ और सिर्फ एक इंटरव्यू है, जिस इंटरव्यू को आपको क्लियर करना है और ये जॉब आपके लिए है। इसके लिए क्वालिफिकेशंस और कौन सा डिपार्टमेंट है जिसके लिए ये पोस्ट आया है उसको हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि कौन सा डिपार्टमेंट है, क्या क्वालिफिकेशन है और इसके लिए इंटरव्यू कब होगा। दूसरी चीज कि क्या इसके लिए कोई गूगल फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा या कोई एप्लीकेशन फॉर्म बना के ले जाना होगा या सिर्फ रिज्यूम से काम चल जाएगा या सीवी से काम चलेगा। ये सारी जानकारी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। दोस्तों ये जो वैकेंसी है ये आई है Darbhanga college of engineering Darbhanga से। वॉक इन इंटरव्यू है। यहाँ पे लिखा गया है कि application are invited from the citizens of India for walking in interview. Interview हुआ जा रहा है for guest assistant professor in department of computer science engineering. सिर्फ सिर्फ computer science engineering के लिए आया है और ये Darbhanga College of Engineering में आया है। इसका जो क्वालिफिकेशंस है वो एआईसीटी नॉर्म्स के हिसाब से, एआईसीटी नॉर्म्स बोलता है कि एमटेक होना चाहिए तभी आप इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ा सकते हैं। अगर आपके पास पीएचडी है तो आपको प्रीफरेंस पहले मिलेगा, या अगर आप रिटायर्ड पर्सन हैं तो भी आपको प्रीफरेंस पहले मिलेगा। अगर आपने कुछ अच्छे एग्जाम जैसे कि गेट वगैरह में अच्छा स्कोर कर रखा है तो भी आपको प्रीफरेंस मिलेगा। यहाँ पे बोला जा रहा है कि एलिजिबल कैंडिडेट को सबमिट करना है उनका biodata with copy all document during the walk interview. मतलब आपको ऑनलाइन कुछ नहीं करना है, आपको एक डायरेक्ट इंटरव्यू में जाना है सारा डॉक्यूमेंट लेके। मैं बताऊंगा अभी कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने हैं, डॉक्यूमेंट्स इंपॉर्टेंट है। 7/11/2023 यानी 7 नवंबर को इसका इंटरव्यू होना है और ये होगा Darbhanga college of engineering Mabbi पे है, दरभंगा में। वेन्यू यहाँ पे दे दिया गया है एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग में, Darbhanga college of engineering Darbhanga में ये आपको इंटरव्यू होगा। प्रिंसिपल साहब यहाँ पे dce darbhanga. तो ये एक एडवर्टीजमेंट है जो पेपर में आया था। अब मैं आपको प्रिंसिपल साहब का लेटर दिखा देता हूँ कि ये ऑथेंटिक है या नहीं और क्या इतना ही डिटेल है या उसमें और भी डिटेल दिया हुआ है। तो ये प्रिंसिपल साहब का लेटर है, यहाँ पे देख लीजिए, Darbhanga college of engineering Darbhanga walk in interview. सारी बातें वही लिखी हुई जो मैंने बताया। हाँ, इसमें लिखा हुआ है, ये प्रिंसिपल साहब का साइन देख लीजिए, यहाँ पे प्रिंसिपल सर का साइन है, ठीक है। ये ऑथेंटिसिटी अगर आपको देखना है तो देख सकते हैं। तो ये वही चीज लिखी है जो अभी मैंने आपको बताया। अब इसमें डॉक्यूमेंट्स की हम लोग बात कर लेते हैं। तो डॉक्यूमेंट्स के लिए समझ जाइए कि आपको टेंथ से लेके एमटेक तक, एमटेक तक जो भी आपका मार्कशीट है, मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट, ये आपको रखना है ओरिजिनल और जेरोक्स, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट्स हो गया। उसके बाद अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो आपको रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट होना चाहिए ताकि आपको आरक्षण का लाभ मिल सके। और उसमें अगर ओबीसी से हैं तो ओबीसी एनसीएल होना चाहिए। अगर एससी या एसटी कैटेगरी से आते हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। अगर ईडब्ल्यूएस से हैं तो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट होना चाहिए। और इन सब का आप क्या कीजिएगा कि दो सेट जेरोक्स करा लीजिएगा और दो पासपोर्ट साइज फोटो नया आप रख लीजिएगा और एक रिज्यूम आप तैयार कीजिएगा, एक रिज्यूम सीवी या रिज्यूम बनाइएगा, उसको भी, उसको पूरा फुलफिल करके इन डॉक्यूमेंट्स के साथ एक सेट बना लीजिएगा। ये वहां पे आपको जाके सबमिट करना है, वहां पे चेकिंग होगी, जो जेरोक्स जमा हो जाएगा और ओरिजिनल का चेक किया जाएगा, तभी आपको इंटरव्यू के लिए अंदर बुलाया जाएगा। तो ये सारा डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार करना है, फिर जाना है, ठीक है। अब इसमें है कि सिर्फ एक ही डिपार्टमेंट के लिए आया है, department of computer science engineering. तो अगर आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है, आपके पास क्वालिफिकेशन नहीं है, तो अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिए ताकि लोग उसका फायदा उठा सकें और इस पोस्ट को गैदर कर सकें, ठीक है। तो ये सारी बातें हो गई Darbhanga college of engineering की। तो डीसीई में ये वैकेंसी आई है। अब इसका जो एडवर्टीजमेंट है ये इसके वेबसाइट पे अभी शो नहीं कर रहा है, यानी वेबसाइट अपडेट नहीं हुआ है, ठीक है। तो अगर आपको ये एडवर्टीजमेंट चाहिए, डाउनलोड करना है, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाइएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें हो गई इस वैकेंसी को लेके। अभी आगे भी अगर कोई अच्छी वैकेंसी आएगी, नई वैकेंसी आएगी, तो मैं ज़रूर अपडेट करूंगा। आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you very much.